हलो दोस्तों, हमारे चैनल लोचक कहानिया में एक बार फिर से आपका बहुत-बहुत स्वागत है, तो चलिए हम आज की कहानी सुरू करते हैं, आज की कहानी है थ्रीसम का कॉन्सेप्ट अनीता, एक बात मेरे मन में है, कहूँ? समीर ने अनीता के होटों पर चुम्मन अंकित करते हुए कहा, तुम तो मना करते हो इन छनों में कुछ बात करने को, इन छनों में सिर्फ और सिर्फ ऐसी ही बाते करने के लिए कहते हो अनिता ने सोखी से समीर के फिट फर अपनी पकड मजबूत करते हुए कहा इन छनों में जो बाते करने के लिए कहता हूँ वही बात है समीर ने कहा कहो अनिता ने समीर को चुमते हुए कहा हम दो के अलावा कोई तीसरा हो तो कैसा रहे काफी मजा आएगा मेरी दिली खुआ ही से इसकी छी कैसी बाते कर रहे हो मुझे दो सादी के पहले या सब करना ही उचित नहीं लगता सिर्फ तुम्हारे कहने से मैं तयार हो जाती हूँ अनिता ने कहा तीसरे के जगा पर कोई तीसरी भी हो तो चलेगा तुम्हारी कोई फ्रेंड हो तो उससे बाते कर सकती हो समीर ने कहा अनिता समीर की बातों से विश्मित हो गई उसे इस तरह की बात की जरावी आसा नहीं थी वह समीर के साथ लगभग दो वर्सों से डिलेशन्शिप में रह रही थी वह समीर से प्यार करती थी समीर ने ऐसी बात कह दी थी यह सोच कर अनिता ने इस बात पर ध्यान नहीं दिया था पर दूसरे दिन उसने फिर उससे पूछा अनिता वो तीन वाली बात पर तुमने कुछ विचार किया कहो तो मैं अपने मित्र जीवन से बात करूं नहीं समीर मुझे यह बिल्कुल भी पस उसरे के साथ सारीरिक सम्मंद भी एक मनोरंजन है इसका आनन उठाने में क्या हर्ज है तुम चाहो तो संजना से बात कर लो वह तुम्हारे साथ काफी गुली मिली भी है मुझे थ्री सम का कॉंसेप्ट बहुत भाता है यह मेरे वर्सों की तमन्ना है प्लीज अनिता समीर न थी उसके कहने पर वह कभी कभार उसके साथ सारीरिक सम्मंद भी बना लिया करती थी पर उसकी नई मांग अजब थी यह अनिता के नैतिक मुलियों के खिलाब था उसके नैतिक मुलियों के खिलाब तो साधी से पहले सारीरिक सम्मंद बनाना भी था पर सुरक्षात्मक उप पाए अपना कर ऐसा वह सिर्फ अपने प्रेमी समीर के साथ कर सकती थी और समीर अब किसी और को भी इसमें सामिल करना चाहता था यहां तक कि कोई लड़की भी हो तो उसे स्वीकार्य था पहले उसे लगा कि उतेजना में उसने ऐसा कह दिया है परंतु पिछले कई महेनें से वह इस बात पर जोड़ दे रहा था खासकर अंतारंग्छनों में वह जरूर मुद्दे को उठा देता था क्या करें उसके समझ में नहीं आ रहा था वैसे हर बार उसकी इस मांग पर उसने अपनी असहमत्य जताई थी कई बार वह उसके स्थान पर खुद को रखकर उसकी मा होगा या होगी उसके साथ कैसा रिस्ता वनेगा समीर हमेशा उसे ओपन माइंडेड होने की सलाह देता था पर ओपन माइंडेड होने का यह मतलब तो नहीं कि नैतिक मुल्य को ताक पर रख दिया जाए जो लोग ऐसे कृत्य में खुद को सहज पाती हैं वे भले ही ऐसा करे पर वह इसके लिए सहज नहीं हो पा रही थी एक दिन वह बैठी अख़वार के पन्ने पलट रही थी कि एक इस्तंभ पर उसकी निगाह गई इसमें पाठक अपनी प्रेम से सम्मंधित समस्याओं की सलाह विसेसग्य से लेते थे एक बड़ी ही वीचितर समस्या इसमें उसन वैवहारिक सुझाओं दिया था उसे उसका सुझाओं बहुत ही अच्छा लगा था उसने देखा इस्तंभ के नीचे एक इमेल पता दिया हुआ था और इस पश्ट आमंतरन था पाठकों से सारेरिक और प्रेम से सम्मंधित समस्या का हल पाने के लिए उसने इमेल पता को पढ़ने लगी इस क्रम में आने कई लोगों की समस्याओं से वह रूबरू हुई उसे आश्चर्य हुआ कि लोगों के पास अलग-अलग तरग की समस्याएं हैं कुछ तो बिल्कुल ही विचित्र एक सब्ता के बाद उसने अपनी समस्या का समधान अख़वार में छपा पा है जिसमें दोनों पख्च एक दूसरे का सममान करें आपके बॉइफ्रेंट को उस सिमा को मानना चाहिए जो आपने अपने लिए और उसके साथ अपने भविसे के लिए टाए कर रखा है आप इस पिश्ट रूप से उससे बात करें उसे इस पिश्ट रूप से बताएं कि आप उसकी बात को क्यों नहीं मान सकती। ओपेर माइंडेड होने का मतलब यही है कि किसी भी मुद्दे के पक्ष और वीपक्ष को समझा जाए और फिर उस पर सोच विचार कर सही निर्ने लिया जाए। अनीता को या सुझाव पसंद आया, पहले उसने विचार किया कि क्यों उसे उसका तिखड़ी वाला प्रस्ताव स्विकार नहीं है। सबसे पहले तो उसके मन में ख्याल आया कि सारीरिक सम्मंद सिर्फ दो पार्टनर के बीच होना चाहिए, तिसरा कोई भी वीच में नहीं आना चाहिए। यही कारण है कि सारीरिक सम्मंद बिल्कुल एकांद में किया जाता है, फिर यदि तिसरा या तिसरी को सामिल किया जाए, तो आपसे सम्मंदों में दरार आ सकती है। हो सकता है कि उसके और समीर में से कोई तिसरी की और आकरसित हो जाए, और फिर पूरा समीकरन बिगड़ जाए, पर ज्यादा महत्वपुन उसे नैतिक आधार ही लगा। अगली बार जब समीर ने इस बारे में चर्चा की, तो उसने इस पष्ट रूप से उसे अपना विचार बता दिया, साथ ही या भी बता दिया कि यदि उसे यह आईडिया आजमाना है, तो वह उसका साथ नहीं दे सकती। उसे डर था कि साथ समीर नाराज होकर उसका साथ छोड़ देगा। परंतु समीर समझदार निकला, उसने उसके तर्क को सुना और बात उसके समझ में आई, उसने अपनी विचित्र मांग को तज कर अपनी प्रेमिका के साथ जिवन बिताने का नेने किया। दोस्तों आपको ये छोटी सी कहानी कैसी लगी प्लीस कमेंट में जरूर बताएं और ऐसी ही रोचक कहानिया पढ़ने और सुनने के लिए हमारे चैनल रोचक कहानिया को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें थैंक यू